Top highly paid software skills. Hello viewers, this is Dawood Masih from SM Institute. आज के इस video Session में हम बात करेंगे top highly paid software skills for mechanical engineers. इन सॉफ्टवेयर्स को मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा आपके साथ और स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कैसे इनकी ट्रेनिंग कोर्स आपने लेनी है, किस तरह से आपने वर्किंग स्टार्ट करनी है, किस तरह से आप इसको जॉब हंटिंग में यूज यूटिलाइज़ कर सकते हैं और अपने कैरियर को कैरियर ग्रूमिंग में इसे यूज़ कर सकते हैं। यही वो स्किल्स हैं जो कि आप सीखने के बाद कैरियर ओरिएंटेड बन सकते हैं, क्योंकि ये स्किल्स हाईली डिमांड है और मार्केट प्लेसमेंट की काफ़ी वर्थ है। लेकिन इसमें कौन-कौन सी ऐसी मिस्टेक्स हैं जो कि आपने नहीं करनी और अगर आप करेंगे तो उनका साइड इफ़ेक्ट आपको क्या होगा, इसी वीडियो में मैं आपको इसके बारे में मुकम्मल जानकारी दूंगा। तो टाइम वेस्ट के भी बगैर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ऑटोकैड की। ऑटोकैड एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि आज भी 99% इंडस्ट्री में यूज़ होता है, टू डी के लिए as well as three D के लिए, थ्री डी मॉडलिंग और ई टी सी। ऑटोकैड एक ऐसा सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट है जो कि आपको ऑटोडेस्क साइट और इसके अलावा इजीली प्रोडक्ट मिल सकती है। इसको आप अपने लैपटॉप पीसी में इंस्टॉल करने के बाद यूज़ कर सकते हैं। इसका ट्रेनिंग कोर्स भी यूट्यूब के साथ साथ बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो इसके बारे में free of cost training courses online करवाती है। आपको कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है, पे करने की ज़रूरत नहीं है। ऑटोकैड आप इजीली सीख सकते हैं, टू डी भी और थ्री डी मॉडलिंग बेसिक और एडवांस लेवल पे। अगर हम इसके स्कोप की बात करें तो स्कोप इसका फाइवर डॉट कॉम से लेके अपवर्क और बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स पे इसका बहुत ज़्यादा स्कोप है। लेकिन मैं आपको इसके बारे में एक रियल रियलिटी बताऊंगा, जो कि मैं आपको इसके बारे में लाए नहीं बोलूँगा, आपको रियलिटी बताऊंगा जो कि बहुत कम लोग बताते हैं। देखें, फ्रीलांसिंग में किसी भी सॉफ्टवेयर की डिमांड बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं आपको बिल्कुल भी गलत गाइड नहीं करूँगा। फ्रीलांसिंग एक ऐसी फील्ड है जो कि एक प्रॉपर टाइम देने वाली जॉब है, जिसमें अगर आप कम टाइम देंगे तो इसमें स्टार्ट में आपको बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ता है। तो इसलिए मैं आपको गलत गाइड नहीं करूँगा कि आप ऐसे करें और इस तरह लाख लखपति बन सकते हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं होता। फ्रीलांसिंग में बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, फिर जाके आप एक अच्छे जो है वो इन सॉफ्टवेयर स्किल्स का स्कोप तब जाके बनता है जब आप बहुत ज़्यादा टाइम दे के अपना प्रोफाइल को ऊपर लेके आते हैं। तो ये मैंने स्टार्ट में ही क्लियर कर दिया है। तो उसके अलावा डिफरेंट कंपनीज़ में ड्राफ्टमैन्स की जॉब आती हैं और इसी सॉफ्टवेयर को आप बेस बना के जॉब हासिल कर सकते हैं फिज़िकल मार्केट प्लेस में भी, और आप हाउसिंग वगैरह के नक्शे बना सकते हैं, टू डी ड्राइंग्स बना सकते हैं। मतलब ऐसा जाए इसका बहुत ज़्यादा स्कोप है ऑटोकैड का, अगर आप इसे प्रोफेशनल लेवल पे सीख लें। इसके बाद ऑटो ऑटोकैड इन्वेंटर की अगर बात करूं तो एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि दुनिया में एक अपनी अलग पहचान और वर्थ रखने वाला सॉफ्टवेयर है। अगर इसको आप सीख लेते हैं इन्वेंटर को, तो फिर जैसे कि नाम से ही ज़ाहिर है इन्वेंटर है, तो आप एक हाईली जो प्रायोरिटी पर्सन बन सकते हैं, वर्थी पर्सन बन सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर है। इसमें डिज़ाइनिंग के हवाले से अगर मैं बात करूं तो सॉफ्टवेयर्स का किंग है, अपनी वर्थ रखता है एक। ये भी आपको इजीली अवेलेबल है। इसकी ट्रेनिंग कोर्सेज यूट्यूब पे बारह ऐसे चैनल हैं जहाँ पे ऑटोकैड इन्वेंटर की आपको बहुत ज़बरदस्त video Session मिल जाएंगे। Training courses free of cost भी अवेलेबल है, इसलिए कुछ पे करने की ज़रूरत है। अगर इसकी वर्थ की बात करूँ तो फाइवर, अपवर्क और इसके अलावा और जितनी भी साइट्स हैं पीपल पर आवर मार्केट से बाहर भी आपको काम मिल सकता है। लाइक फेसबुक पे आपको ओपनली इसके क्लाइंट मिल सकते हैं, डिफरेंट कंपनीज़ में ऑटोडेस्क इन्वेंटर जो है बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है। इसका आप अकाउंट क्रिएट करके इसको इजीली इंस्टॉल डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद सबसे मज़ेदार और यूनिवर्सिटीज़ में <clears throat> और मैं एक आपको मज़े की बात बताऊं, जितने भी सॉफ्टवेयर, ये सिक्स सॉफ्टवेयर मैंने लिखे हैं, इनमें से बहुत ही माइनर या कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट जहाँ पे माइनर लेवल पे बताया जाता है या माइनर लेवल पे सिखाया जाता है, उतना प्रोफेशनल लेवल पे नहीं सिखाया जाता। तो इनको आपने अपनी मदद आपके तहत सीखना है। सॉलिड वर्क्स एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि यूनिवर्सिटी लेवल पे हर स्टूडेंट का एक ड्रीम सॉफ्टवेयर होता है इसको सीखने के बारे में कि हम सीखें इसको। लेकिन सॉलिड वर्क्स को भी अगर आप प्रोफेशनल लेवल पे सीख लेते हैं, एक ऐसा थ्री डी मॉडलिंग और पार्ट डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट का सॉफ्टवेयर है जो कि अपनी पहचान रखता है और इतना ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर है। इसको सीखना थोड़ा आसान है, लेकिन जब आपको इसके ऊपर ग्रिप आ जाती है, आप इस पर part design and development three D modelling सीख लेते हैं, उसके बाद सर्फेसिंग की तरफ जब आप जाते हैं थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन जब आप उसे सीख लेते हैं तो आप एक अच्छे डिज़ाइनर बन सकते हैं। इसके अगर वर्थ की बात करूं तो <clears throat> इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, एशिया से लेके हाँ सब कंट्री में इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, क्योंकि छोटे छोटे जितने भी पार्ट बनते हैं, एक तो इससे आगे <clears throat> जो थ्री डी प्रिंटिंग में ये सारे सॉफ्टवेयर ही थ्री थ्री डी प्रिंटिंग के लिए बहुत ज़बरदस्त हैं। तो <clears throat> इससे प्रोडक्ट बनने के बाद इसको थ्री डी प्रिंटिंग के लिए भी इजीली कनेक्ट कर सकते हैं आप। तो इसलिए सॉलिड वर्क की डिमांड फ्रीलांसिंग में बेतहाशा है, लेकिन वही बात कि आप अगर इसे प्रोफेशनल लेवल पे सीख लेते हैं और कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट पकड़ते हैं और उनको कर लेते हैं तो फिर इसकी ये एक वर्थी सॉफ्टवेयर है। अदरवाइज़ <clears throat> इसका स्कोप जो है ईपीसी इंडस्ट्री में बिल्कुल नहीं है। लेकिन सॉलिड वर्क्स वही बात है कि पार्ट डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट को वेंडर कंपनीज़ हैं, वहाँ पे डिज़ाइनर सॉलिड वर्क्स के बैठे हुए हैं, या आप इसका ऑनलाइन काम शाम कर सकते हैं। हाईली पेड है, लेकिन वही बात है कि इसका स्कोप डिफरेंट है। ये ऑटो कैड हर इंडस्ट्री में चल जाता है, लेकिन जो सॉलिड वर्क्स है ये पार्ट डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट में यूटिलाइज होता है। सॉलिड एज की बात करें तो सॉलिड एज और सॉलिड वर्क्स दोनों आपस में मिलते जुलते हैं, बहन भाई हैं। सॉलिड एज भी सेम, लेकिन सॉलिड एज जो है इसमें सॉलिड वर्क्स से भी ज़्यादा जो है वो ऑप्शंस हैं और काम करने का मज़ा है। मैंने खुद पर्सनली ये जितने सॉफ्टवेयर हैं इन पर वर्किंग की हुई है। लेकिन एक आपको मज़े की चीज़ बताता हूँ कि जो सॉलिड वर्क्स है उसकी सिमुलेशन भी बड़ी ज़बरदस्त है। सिमुलेशन भी उसमें आप कर सकते हैं, एनिमेशन और जो इसका है। सॉलिड एज भी बहुत ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर है, इजीली अवेलेबल है, सेटअप इसका इजीली अवेलेबल है, लैपटॉप पीसी में इंस्टॉल कर सकते हैं। ट्रेनिंग कोर्सेज इसके यूट्यूब पे अवेलेबल है। स्कोप की अगर बात करूँ तो आप यूट्यूब पे इसका फाइवर पे, अपवर्क पे या ओपन मार्केट में भी प्रोजेक्ट पकड़ सकते हैं। सेम लाइक सॉलिड वर्क्स इसका भी पार्ट डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट में बहुत ज़बरदस्त किस्म का सॉफ्टवेयर है। सीखने में आसान है, अगर आप इसे सीख जाते हैं तो एक वर्थी पर्सन आप बन सकते हैं। कैटिया वी फाइव ऑटोमोटिव की दुनिया का एक बेताज बादशाह सॉफ्टवेयर है कैटिया वी फाइव। सेटअप इसका भी अवेलेबल है, लेकिन इनमें जितने भी बता रहा हूँ आपको इसमें कुछ इनकी ऑप्शंस अवेलेबल होती हैं, कुछ नहीं होती। कैटिया वी फाइव के ट्रेनिंग कोर्सेज आपको यूट्यूब पे इतने अच्छे इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि आपको बहुत प्रोफेशनल लेवल पे इसकी डिज़ाइनिंग सिखा रहे हैं। इसको सीखने के बाद भी आप ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में इसका स्कोप है। ओपन मार्केट में भी काम आप कर सकते हैं और साथ ही साथ फाइवर अपवर्क पे काम कर सकते हैं। और ऑटोमोटिव की कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जो सॉलिड वर्क्स को प्रायोरिटी देती हैं, कैटिया वी फाइव को भी देती हैं। तो ये समटाइम हर इंडस्ट्री का एक फोकस होता है किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर या जो जिस प्रोडक्ट को रिलायबल समझती है, क्योंकि हर सॉफ्टवेयर में हर काम नहीं आप कर सकते, हर सॉफ्टवेयर की एक अपनी वर्थ है। कैटिया सीखने में थोड़ा मुश्किल है, लेकिन जब आप इसे सीख जाते हैं तो उसके बाद इसको आप काफ़ी प्रोफेशनली यूटिलाइज़ कर सकते हैं ऑनलाइन अर्निंग में। प्रो ई और सॉलिड एज, सॉलिड वर्क्स, इनका भी प्रो ई जो है ऑटोमोटिव डेवलपमेंट में एक बहुत ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर है। इसको भी सीखने के बाद आप ऑनलाइन अर्निंग में काफ़ी यूटिलाइज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ कुछ ऐसी कॉरपोरेट हैं जो प्रो ई को प्रायोरिटी देती हैं। लेकिन अगर मैं इन सारे सॉफ्टवेयर्स की बात करूं तो इनका ज़्यादा स्कोप ऑनलाइन मार्केट प्लेस में ज़्यादा है। लेकिन इनमें से जो फर्स्ट दो हैं ऑटोकैड और ऑटोकैड इन्वेंटर, ये फिज़िकल मार्केट प्लेस में बेतहाशा इस्तेमाल होने वाले सॉफ्टवेयर हैं। ये वो सॉफ्टवेयर स्किल्स हैं जिनको अगर आप सीख लेते हैं तो आप एक वर्थी पर्सन बन सकते हैं। नेक्स्ट video Session में मैं आपको एनसिस मैकेनिकल के बारे में बताऊंगा और एक और सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगा जिसका मैं अभी नाम नहीं लेने वाला, जिसको सीखने के बाद आप काफ़ी ज़्यादा जो है वो कम्पिटेंटली जॉब को हासिल कर सकते हैं। इस video Session के रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर कीजिएगा, लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर अच्छी लगी है वीडियो तो ज़रूर लाइक शेयर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और साथ ही साथ आपको बताता जाऊं कि अगर इंजीनियरिंग के रिलेटेड और वीडियोस को देखना है तो एस एम इंस्टीट्यूट को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching S M Institute, thanks for joining S M Institute.